जब कांग्रेस का हुकूमत था दिल्ली में, देश में, तो हम लोग भेजा करते थे स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी को भी भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए। विपक्षी दल के नेता को नरसिम्हा राव साहब ने भी भेजा था भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए। और G-20 का सम्मेलन हो रहा है, यहाँ विरोधी दल के नेता को ही उस भोज में नहीं बुलाया जाता है। आप विरोधी दल के नेता को नहीं बुला रहे हैं तो फिर क्यों भाग लेना है आपके कार्यक्रम में?
nitishkumar पहुंचे हैं और उस प्रोग्राम से वापस भी आए लंबे समय के बाद।
nitishkumar जी कांग्रेस पार्टी से अलग उनकी पार्टी है, उनका सोच अलग है, हम लोगों का सोच अलग है।
G-20 की बैठक में तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री को बुलाया गया था, लेकिन कांग्रेस शासित राज्य जो मुख्यमंत्री है वहां के वो नहीं पहुंचे, तो इस पे सवाल खड़ा होने लगे। अब इसी बीच जो है बिहार के प्रदेश अध्यक्ष हैं अखिलेश प्रसाद सिंह, जब उनसे सवाल किया गया कि आपके मुख्यमंत्री जो है रात्रि भोज में नहीं पहुंचे, तो इस पे जो है भड़कते हुए नजर आए। वहीं पे बिहार के सीएम nitishkumar जो है रात्रि भोज में पहुंचे थे, द्रौपदी मुर्मू ने रात्रि भोज बुलाया था उसमें पहुंचे थे, G-20 की बैठक में पहुंचे थे। तो इसको लेकर के भी वो क्या कुछ कह रहे हैं अखिलेश प्रसाद सिंह, सबसे पहले आप वो सुने।
मोदी जी जिस तरह से सत्ता का संचालन कर रहे हैं वो प्रजातंत्र का स्वरूप नहीं हो सकता, वो जमहूरियत और संविधान का स्वरूप नहीं है। कभी भी विशेष सत्र जब बुलाया जाता था तो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में विरोधी पक्ष के विरोधी दल के नेताओं के साथ भी बातचीत की जाती थी। अब तो यहाँ ऐसा हो गया, ऐसा भी समय था राजीव जी के समय में अटल बिहारी वाजपेयी जी को UNO में भारत की तरफ से रिप्रेजेंट करने के लिए भेजा जाता था। विपक्षी दल के नेता को नरसिम्हा राव साहब ने भी भेजा था भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए। और G-20 का सम्मेलन हो रहा है, यहाँ विरोधी दल के नेता को ही उस भोज में नहीं बुलाया जाता है। तो इससे समझा जा सकता है कि क्या स्थिति है इस देश की।
खड़गे जी और सोनिया गांधी को भी निमंत्रण नहीं मिला। कांग्रेस के कई राज्य के मुख्यमंत्री हैं जो
मैं कांग्रेस का आदमी का नाम नहीं ले रहा हूँ। विरोधी दल का नेता का पद कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है वो भी, और हमेशा से जब कभी कोई मेहमान शासकीय बाहर के शासकाध्यक्ष आते थे तो प्रधानमंत्री से भी मिलते थे और विरोधी दल के नेता से भी मिलते थे। लेकिन सरकार के द्वारा ही अगर इस तरह की कार्रवाई होगी तो ये जमहूरियत और संविधान के अनुरूप नहीं है।
कांग्रेस के कई मुख्यमंत्री हैं जो इस डिनर वाला प्रोग्राम में भाग नहीं लिए।
तो प्रोग्राम में भाग नहीं, क्यों भाग लेंगे जब आप विरोधी दल के नेता को नहीं बुला रहे हैं तो फिर क्यों भाग लेना है आपके कार्यक्रम में? आपको मैं अगर कोई भोज दूं, बाकी चार साथियों को आपको बुलाऊं, आपको नहीं दे तो ये लोग, इन लोगों को भी तकलीफ होगी।
nitishkumar पहुंचे हैं और उस प्रोग्राम से वापस भी आए लंबे समय के बाद।
nitishkumar जी कांग्रेस पार्टी से अलग उनकी पार्टी है, उनका सोच अलग है, हम लोगों का सोच अलग है। मैंने इसलिए तो उदाहरण दिया कि कांग्रेस के समय में जब कांग्रेस का हुकूमत था दिल्ली में, देश में, तो हम लोग भेजा करते थे स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी को भी भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए। अब स्थिति कैसी बदली है आप देख सकते हैं।
एक सवाल और है, बाई इलेक्शन है सर हुआ, उसमें 4 सीट इंडिया को मिला, 3 जो BJP के लोग हैं उनको मिला।
आपका पास सवाल ख़त्म होता नहीं है। आने वाले समय में उत्तरोत्तर BJP अपना लूज करती जा रही है जनाधार, और इंडिया गठबंधन और मजबूत होता रहेगा। देख लीजिएगा।
तो आपने साफ तौर पे सुना, उनका कहना है कि हमारी पार्टी अलग है, उनकी पार्टी अलग है, उनकी सोच अलग है, हमारी सोच अलग है। यानी जो है महागठबंधन में जो पार्टियां हैं उनके अलग अलग सोच है। हमारे जब नेता प्रतिपक्ष जो संवैधानिक पद होता है उनको नहीं बुलाया तो मुख्यमंत्री क्यों जाएंगे? जब उन्हें नहीं बुलाया गया तो और लोग क्यों जाएंगे? वहीं nitishkumar को लेकर के भी उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि हमारी पार्टी और उनकी पार्टी अलग अलग है, सोच भी अलग है, इसलिए वो गए हैं।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।